Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बच्चों के लिए धोती सलवार बनाना बताऊंगी। तो धोती सलवार बनाने के लिए मैंने कपड़ा लिया हुआ है और इसको दो पार्ट्स में रखा है। ये कपड़ा चारों तरफ से ओपन है और इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों 20 इंच की है। अब इसके चारों कोनों में से कोई भी एक कोने को हम उठाएंगे और इस तरह से डायगोनल यानी कि टेढ़े में इस तरह से हम इसको फोल्ड कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए, ये लंबाई के लिए पहले मैं निशान लगा रही हूँ, तो कोई भी एक साइड पे आप लंबाई के लिए निशान लगाइए, जितनी लंबाई आपको चाहिए उतने पे आप यहाँ पे निशान लगा लीजिए। मुझे टोटल लंबाई 16 इंच की चाहिए तो 16 इंच पे निशान लगाया। अब इस तरह से टेढ़ा करते हुए हमें पौंचे के लिए निशान लगाना है, तो 3.5 इंच पे मैंने इस तरह से पौंचे के लिए निशान लगा लिया है। अब ये जो तीसरा कोना हमारा बचा, इसमें 1 इंच यानी कि 1 इंच पे हम निशान लगाएंगे और इस तरह से सीधा कर देंगे। अब आसन के लिए निशान लगाना है, तो जहाँ पर हमने ये लंबाई ली थी ना, 16 इंच की जो लंबाई ली है, इसी लाइन पे हमें यहाँ पे आसन के लिए भी निशान लगाना है। आसन का निशान मैं 5.5 इंच पे यहाँ पे लगा रही हूँ और साथ ही साथ 1 इंच की कमर में ऊपर बेल्ट आ जाएगी तो 6.5 इंच का टोटल आसन बनेगा। अब अंदर की तरफ को 1 इंच यानी कि 1 इंच पे निशान लगाएंगे और इसको ऊपर की तरफ पे हम सीधा कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे क्रॉच का कर्व बना लेना है। अब सेम मार्किंग के ऊपर हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो आसन की कटिंग हो गई है। अब साइड वाले कट को भी हमें कट कर लेना है और नीचे पौंचे को भी कट कर लेना है। कटिंग यहाँ पे पूरी हो चुकी है। ओपन होने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। ये हमारा आसन है और इसके ऑपोजिट साइड में भी आसन है। ये साइड का कट है और ये पौंचा है। अब इस तरह के हमारे यहाँ पे दो पार्ट्स बन के तैयार हुए हैं। तो एक पार्ट को मैं अभी अलग हटा दे रही हूँ। अब इस वाले हिस्से को हम सिलेंगे। तो पहले हम यहाँ पे जो साइड कट है ना, ये छोटा वाला 1 इंच वाला, इसको हम पहले सिलेंगे। तो इसको सिलने के लिए वापस से हम कपड़े को उसी तरह से फोल्ड करके रख देंगे। अब यहाँ पर आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए ये इस तरह से हल्का सा घुमा हुआ है। देखिए अब यहाँ पर इसमें हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। तो ये मैंने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब इसको वापस से ओपन करके हमें रखना है। ओपन करने के बाद ये जो साइड वाला कट है, इससे जुड़ी हुई जो दो साइडें हैं, इन दोनों में हमें यहाँ पे प्लीट्स डालनी है। तो अब इसमें प्लीट्स कैसे डालनी है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो प्लीट्स की जो डायरेक्शन है वो हमारे यहाँ साइड कट की ओर को होनी चाहिए। देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे एक हम छोटी सी प्लीट डालेंगे, फिर उसको पिन से सिक्योर कर दिया। सेम इसी तरह से बाकी की प्लीट्स भी हमें इसी तरह से डालते जाना है। यहाँ पे मैंने सभी प्लीट्स डाल दी हैं। टोटल 6 प्लीट्स यहाँ पे आई हुई हैं। अब सेम इसी तरह से हमें इसकी दूसरी साइड में भी प्लीट्स डालनी है। दूसरी साइड में भी ध्यान रहे प्लीट्स की जो डायरेक्शन है वो यहाँ सेंटर साइड कट की ओर को होनी चाहिए। बस इसी तरह से 6 प्लीट्स हम इसकी ये वाली साइड में भी डाल लेंगे और इसको पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने प्लीट्स डाल ली हैं और प्लीट्स की डायरेक्शन जो है वो देखिए सेंटर की तरफ को है, दोनों तरफ पे। अब सेम इसी तरह से हमें दूसरा पार्ट भी बना लेना है। तो देखिए मैंने दूसरा पार्ट बना लिया है और इसकी चौड़ाई देखिए 12 इंच के करीब आ रही है। अब इसकी जो प्लीट्स हैं इसमें हमें सिलाई लगा के इसको पक्का कर लेना है।
तो इसमें मैंने सिलाई लगा ली है। उसके बाद इसको हमें एक दूसरे के ऊपर इस तरह से पलट के रखना है और पलट के रखने के बाद इसके आसन में सिलाई लगानी है। तो आसन में सिर्फ एक साइड पे हम सिलाई लगाएंगे और दूसरी तरफ को हमें ऐसे ही ओपन छोड़ देना है, इसमें हमें सिलाई नहीं लगानी है। तो एक तरफ पे कैसे सिलना है देखिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसके आसन में मैंने सिलाई लगा दी है और ओपन होने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हमें इसकी कमर में बेल्ट बनानी है। तो बेल्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कपड़े का टुकड़ा लिया हुआ है। इसकी जो लंबाई है वो हमारे इसकी कमर की जितनी है और चौड़ाई हमारी चार इंच की है। अब बेल्ट की जो चौड़ाई है चार इंच, ये आप अपने इलास्टिक के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। बेल्ट को हमें सलवार में अटैच करना है तो इसको हम इस तरह से पलट के रखेंगे और यहाँ पे सीधी एक सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने सिलाई लगा के इसको अटैच कर दिया है। अब सीधी तरफ को पलटना है। अब हमें इसको बिल्कुल बीचों बीच से इस तरह से फोल्ड कर देना है और इसको फोल्ड करने के बाद अब इसका जो दूसरा वाला आसन है इसमें हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए मैंने इसके आसन में सिलाई लगा ली है। अब मैं इसको बिल्कुल सेंटर से इस तरह से पकड़ रही हूँ और ऐसे करके फोल्ड करके हमें यहाँ पे इसको रख देना है। अब इसके कमर में इलास्टिक लगाना है तो उसके लिए पहले फोल्ड करेंगे हम कपड़े को। तो आधा इंच का पहले फोल्ड करेंगे, उसके बाद एक बार फोल्ड कंप्लीट हमें इसको और कर देना है। तो इस तरह से हम इसको यहाँ पर डबल फोल्ड कर देंगे और डबल फोल्ड करने के बाद इसमें गोलाई में सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा ली है और बीच में यहाँ पर देखिए थोड़ी सी जगह मैंने इसमें छोड़ दी इलास्टिक के लिए। अब मैंने इलास्टिक लिया है, ये कमर से दो इंच कम है। कमर बच्चे की अठारह इंच है तो इलास्टिक मैंने सोलह इंच का लिया है। अब इसको एक तरफ से हमें डालना है और दूसरी तरफ से बाहर निकाल देना है और इसकी कमर में हम इलास्टिक लगा लेंगे। अगर आपको इलास्टिक कैसे लगाना है उसकी डिटेल में वीडियो देखनी है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी। इलास्टिक लगाने के बाद इसका जो बॉटम वाला हिस्सा है इसको हमें डबल फोल्ड कर देना है। तो यहाँ पर हम इसको इस तरह से मिलाते हुए एक इंच का डबल फोल्ड कर देंगे और सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैं पहले इसको यहाँ पर डबल फोल्ड कर रही हूँ और उसके बाद इसमें सीधी सीधी हमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए मैंने इसमें यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब मैं यहाँ पे लेस ले रही हूँ और इसको यहाँ पर इस तरह से रखना है और इसमें सिलाई लगाते जाना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसमें लेस भी लगा ली है। अब इसको सेंटर से फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद इसके जो इनर लेग्स हैं यानी कि अंदर वाली साइड जो है पैजामे की, इसमें भी हमें सिलाई लगाते जाना है। सलवार बन के रेडी हो गई है और बनने के बाद सलवार की जो लंबाई आई है वो है सोलह इंच की और इलास्टिक लगाने के बाद जो कमर आई है वो है सोलह इंच की।